तो नया साल तो आ गया, नए नए हमने कुछ रेजोल्यूशन भी ले लिए, शायद बहुत लोगों ने कुछ नया नया करने का सोच भी लिया होगा और उस नए नए काम की शुरुआत भी कर दी होगी। अच्छी बात है, करना भी चाहिए। लेकिन इस नए साल में एक रेजोल्यूशन लीजिए कि किस हर भाषा को सीखेंगे, अपनी भाषा को नहीं भूलेंगे। हमारी मातृभाषा hindi है और उस पर आपका पूर्णतः अधिकार होना आवश्यक है। और उसी भाषा को सीखने के लिए जितना सर्वोत्तम रूप से हम गहराई में जाएंगे उतना सर्वोत्तम सीखेंगे और उतना ही सुंदर तरीके से हम लिख पाएंगे। और इसके लिए आवश्यक है कि आप सीखें। हाँ, इस नए वर्ष में, इस नव वर्ष में नई नई सोच, नई नई चीज़ों, नए नए आंकलन के साथ ये भी सीखिए कि जो करूं सही से करूं, जो सीखूं इतना सीखूं कि सबको अच्छे से सिखा पाऊं। हाँ, आइए हम hindi की ओर बढ़ते हैं। हमारा पाठ चल रहा था viram chinh। इससे पहले एक संक्षिप्त रूप में viram chinh का छोटा सा विवरण। viram chinh, ओ सॉरी, माफ़ी चाहती हूँ। इससे पहले मैं रेनू जैन, जय जिनेंद्र, आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ मेरे चैनल knockout education पर। एक ऐसा मंच जो आपको पढ़ने सीखने के लिए कोशिश कर रहा है कि आप एक अच्छा स्वरूप अपने भाषा पर पा पाएं और आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं में सर्वोत्तम कर पाएं और सुंदरतम लिख पाएं। जितना अधिक प्रयास आप करेंगे उतना आगे बढ़ेंगे। तो इसी शुभकामना के साथ मैं रेनू जैन आपको पिछले वीडियो में viram chinh पढ़ा चुकी हूँ। viram chinh पढ़ाते वक्त मैंने बहुत कुछ आपको बताया, कुछ नुस्खे बताए और कुछ चीज़ें भी सिखाई। हाँ, जहाँ भाव आ जाते हैं वहाँ समझना आसान होता है। तो मेरे साथ अपने भावों को, आत्मा को, अपने आप को जोड़े रखिए। बहुत आसान है viram chinh पढ़ना, है ना। मैंने सिखा दिया छोटे छोटे चिन्ह जिनका प्रयोग जानना आवश्यक है। इसी के पड़ाव में मैंने आपको बताया विराम का अर्थ होता है ठहराव, विराम का अर्थ होता है विश्राम करना, विराम का अर्थ होता है ये जानना कि कहाँ हमें रुकना आवश्यक है और रुक कर कहाँ पर चलना आवश्यक है, है ना। मैंने विराम चिन्ह भी बताया और ये भी बताया कि कुछ महत्वपूर्ण विराम चिन्हों पर हमने चर्चा की है, है ना। महत्वपूर्ण विराम चिन्हों में सबसे पहले आता है पूर्ण विराम, वाक्य के अंत में। अल्प विराम, कहीं रुक कर किसी बात को दर्शाना। अर्ध विराम, आधा रुक कर अपनी बात का प्रभाव दिखाना। योजक, जो शब्द युग्म में समानार्थक शब्दों को आपस में जोड़ता है। निर्देश, जो किसी के द्वारा दिए गए निर्देश सीख को दर्शाता है। प्रश्न, जहां प्रश्न पूछा जाता है। उद्धरण, इन्वर्टेड कोमा, किसी की कही गई बात किसी पुस्तक के नाम पर। एक गहरा और दोहरा दोनों का प्रयोग है। लाघव, किसी भी शब्द को संक्षिप्त रूप में हमें बताना है, है ना। हमने यही सब पढ़ा था ना।
ये सब पढ़ा था। विवरण किसी शब्द या विषय के रूप में सार लिखना या छोटे रूप में, संक्षिप्त रूप में बताना है। आज हम और तीन viram chinh पढ़ेंगे, जो viram chinh के लिए मेरा आज का अंतिम नहीं है, पर इस पाठ का आखिरी वीडियो है। मैं महत्वपूर्ण viram chinh आपसे साझा कर चुकी हूँ, विराम का अर्थ बता चुकी हूँ, बहुत सारे अर्थ मैंने बताए, बहुत सारी चीज़ें बताई हैं, है ना। तो उनको सीखिए, समझिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, जानिए जो कहानियाँ किससे मैं आपको सुनाती हूँ उनको समझिए, जो मैंने आपसे पूछा है कमेंट करके उनका उत्तर दीजिए। आवश्यक है क्योंकि मेरी प्रतियोगिता में आपका नाम आना आवश्यक है और सीखना सबसे बड़ी बात है। ज़्यादा लंबा चौड़ा मैंने कुछ पूछा नहीं है, एक बार सभी वीडियो को देख लीजिए क्योंकि हर वीडियो अब एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। पिछले वीडियो में मैंने यहाँ कुछ तस्वीरें स्माइली बनाए थे, हंस सॉरी हंसते हुए चेहरे बनाए थे, उनके आगे कुछ चिन्ह, तीन का वाक्य मैंने लिख दिए थे, तीन के वाक्य आपको लिखने बाकी थे, वो वाक्य के उत्तर अभी तक मुझे मिले नहीं है, आप दीजिए। मैंने यहाँ एक लिखा था, उठो जागो बढ़े चलो, कहाँ कौन सा विराम आना था मैंने बता दिया आपको, उत्तर उसी वीडियो में है, देख लीजिए। और पिछले वीडियो में मैंने आपसे बोला था कि विक्रम और बेताल, अब बेताल किस तरह बेताल बने, वो विक्रम के साथ कैसे मिले, मुझे बताइए। ज़्यादा लाइनों में नहीं, सिर्फ दो लाइन में, दो पंक्तियों में आप लिख छोड़िए। इसका उत्तर आने पे ही मैं आपको पूरी कहानी अगले वीडियो में सुनाऊंगी, ठीक है। पूरी कहानी लंबी चौड़ी नहीं, संक्षिप्त रूप में सुनाऊंगी। ज्ञान बढ़ना आवश्यक है ना, बढ़ते रहना चाहिए, जानते सीखते रहना चाहिए। सीखना जानता है जो, प्रश्न पूछना जानता है जो, ज्ञान में वृद्धि पाता है वो। ज्ञान जिसने बढ़ाना शुरू किया, संज्ञान कर पाता है वो। सीखना और सिखाना जिंदगी की महत्वपूर्ण कला है। जो इस कला को जानता है, संसार को जीत पाता है वो। आइए बढ़ते हैं अपने पाठ की ओर। viram chinh मुझे लगता नहीं अब इसके बारे में मैं आपको और विवरण दूं। हम सीधा बढ़ते हैं विराम के अगले भाग पर। कौन-कौन से भाग पढ़े? पूर्ण, अल्प, अर्थ, प्रश्न, विवरण, उद्धरण, निर्देशक, योजक, लाघव। आज हम पढ़ेंगे कोष्टक। कोष्टक चिन्ह इंग्लिश में जिसे हम ब्रैकेट बोलते हैं ना, ब्रैकेट है ना, उसको hindi में क्या कहते हैं? कोष्टक चिन्ह। कोष्टक चिन्ह क्या है? देखो, हम लेख लिखते हैं, कहानी लिखते हैं, किसी के ऊपर वाक्यों में कुछ लिख रहे होते हैं, है ना। तो जब उससे संबंधित कोई जानकारी हमें अलग से बतानी होती है या कोई इम्पोर्टेंट चीज़ उसके बारे में अलग से लिखनी होती है, तो हम क्या करते हैं, उसके बारे में ब्रैकेट में लिख देते हैं। या कभी-कभी कोई ऐसी बात जो हमें लगता है हमें बतानी चाहिए तो हम उसको ब्रैकेट में लिख के बता देते हैं। उसी को क्या कहते हैं? कोष्ठक चिन्ह कहते हैं। देखिए उदाहरण, सिद्धार्थ, इसको छोड़ दीजिए, सिद्धार्थ की पत्नी का नाम यशोधरा था। अब सिद्धार्थ कौन थे?
महात्मा बुद्ध। अब ये महत्वपूर्ण तथ्य था ना, इस वाक्य से जुड़ा हुआ महत्वपूर्ण तथ्य क्या था? सिद्धार्थ कौन थे? महात्मा बुद्ध, जो बाद में महात्मा बुद्ध के नाम से प्रसिद्ध हुए, जिन्होंने बौद्ध धर्म की स्थापना की, है ना। फिर बाद में बौद्ध धर्म है वो दो भागों में बट गया था, हीनयान और महायान, है ना। और इनकी चर्चा हम सामाजिक में करेंगे, अभी के लिए यहाँ देखिए इतिहास जब हम पढ़े तो इससे जुड़ी, अब हमने सिर्फ ये वाक्य लिखा, सिद्धार्थ की पत्नी का नाम यशोधरा था। अब किसी किसी को ये समझ में नहीं आएगा सिद्धार्थ कौन थे, तो इसी महत्वपूर्ण तथ्य को उनको समझाने, उनको बताने, उनको पढ़ाने के लिए हमने क्या लिखा, कोष्ठक चिन्ह को बनाया और उसमें लिख दिया उस शब्द को, उस बात को। तो उस कोष्ठक चिन्ह का प्रयोग हम किसी भी महत्वपूर्ण तथ्य को बताने के लिए जो उस वाक्य के लिए जुड़ा है या उस वाक्य से जुड़ी जानकारी है जो हमें सामने वाले को देनी है, उसको अलग से लिखकर जब हम बताते हैं उसको क्या सा चिन्ह कहते हैं? कोष्ठक चिन्ह कहते हैं। इस कोष्ठक चिन्ह को इंग्लिश में ब्रैकेट बोलते हैं, ध्यान रखिए। अगला कौन सा है? रेखांकन। रेखांकन का मतलब रेखा प्लस अंकन, अर्थात रेखा को अंकित करना। अंकित करना का मतलब बनाना, बनाना का मतलब अंडरलाइन। अब बहुत सारे वाक्य लिखते हैं हम, बहुत सारी चीजें लिखते हैं हम, इसका प्रयोग ज्यादातर हम कहाँ करते हैं? जब हमें हमारे वाक्य में किसी मुख्य शब्द को, किसी मुख्य पद को या किसी महत्वपूर्ण बात को विशेष कर दिखाना या बताना होते हैं, है ना। जैसे हम कोई नोट्स बना रहे हैं, चाहे वो हिंदी इंग्लिश किसी के भी नोट्स हो, एसएसटी साइंस, तो हमें टीचर पढ़ा रहे होते हैं, तो वो जब किताब से हमें मुख्य पुस्तिका से हमें पढ़ा रहे होते हैं तो बहुत सारी बातों को हमें बोलते हैं ना रेखांकित कर लीजिए, अर्थात अंडरलाइन कर लीजिए, अर्थात इस वर्ड को अंडरलाइन कर लो, इस बात को अंडरलाइन कर लो, इस वाक्य को अंडरलाइन कर लो, उसको बोलते हैं रेखांकन, अर्थात रेखांकित करना, अर्थात रेखा का अंकन करना, अर्थात लाइन खींचकर उस महत्वपूर्ण तथ्य को सिखाना, उस महत्वपूर्ण तथ्य को बताना, रेखांकन चिन्ह का प्रयोग करना। अब वो रेखांकन चिन्ह कहलाता है। और किसी भी शब्द, पद या वाक्य को जब हम अंडरलाइन करके, रेखांकित करके सामने वाले को बताते हैं कि ये महत्वपूर्ण तथ्य है हमारे पाठ में, ये महत्वपूर्ण शब्द है हमारे पाठ में, ये महत्वपूर्ण पद है हमारे पाठ में, ये वाक्य हमारे द्वारा पढ़ रहे विषय में बहुत ही महत्वपूर्ण है, हमें काम आने वाला है, उसको हम अंडरलाइन कर देते हैं। उस चिन्ह को हिंदी में क्या बोलते हैं? रेखांकन चिन्ह। रेखा प्लस अंकन, रेखांकन चिन्ह। मैंने संधि विच्छेद भी करके बताया, संधि भी करेंगे हम।
बहुत आसान तरीके से, बहुत मजेदार तरीके से, लेकिन उससे पहले हम शब्द बनाना सीखेंगे, ठीक है ना। रेखांकन, ठीक है, अंडरलाइन। अब यहाँ एक उदाहरण देखिए, वाक्य में महत्वपूर्ण शब्द, पद या वाक्य को दर्शाने के लिए इस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण, काला घोड़ा दौड़ रहा था। घोड़ा दौड़ रहा था, पता है घोड़ा कैसा था, काला। घोड़े की विशेषता क्या थी, वो काला था, है ना। तो काला उसकी विशेषता थी। उस बात के लिए उस वाक्य में वो पद महत्वपूर्ण है, उसको हम रेखांकित करके बता रहे हैं, तो वो क्या कहलाएगा, रेखांकन चिन्ह, महत्वपूर्ण। मैं खेलूंगा, कब खेलूंगा नहीं पता, मैं कल खेलूंगा। वो क्या कह रहा है अपने विषय में, क्या महत्वपूर्णता दिखा रहा है, मैं कब खेलूंगा, मैं कल खेलूंगा। अब कल, बात कल पर आ गई, उस वाक्य से महत्वपूर्ण तथ्य क्या हुआ, कल का समय जो दिया गया है, तो किसको रेखांकन किया गया है, कल को। जब हम अपने नोट्स बनाते हैं या कुछ लिख रहे होते हैं, वो किसी को हमें पढ़ाना होता है या टीचर हमें पढ़ा रहा होता है, वो बोर्ड पर कुछ लिखता है और वो अंडरलाइन कर देता है किसी वाक्य को, किसी शब्द को या उससे संबंधित किसी महत्वपूर्ण तथ्य को, और कहता है बच्चे नोट कर लीजिए। वो महत्वपूर्ण तथ्य दिखाने बताने के लिए अध्यापक द्वारा बोर्ड पर जो रेखा अंकित की जाती है वो रेखांकन चिन्ह है। किसी बच्चे के द्वारा अपने नोट्स में रेखांकित किया जाता है, किसी चीज को, शब्द को अंडरलाइन किया जाता है, वो कौन सा चिन्ह है, रेखांकन चिन्ह है। कौन सा चिन्ह है, रेखांकन चिन्ह है। कौन सा चिन्ह है बेटा, रेखांकन चिन्ह है। एक मिनट, हाँ, इस रेखांकन चिन्ह को, पानी पीने चली गई थी, प्यास लग गया था। इस रेखांकन चिन्ह को हम बहुत बार अपने विषय में बहुत बार यूज करते हैं, किसी भी चीज को दिखाने के लिए। अध्यापक तो लगभग यूज करते हैं, लगभग इसका प्रयोग होता है, लगभग इसको समझाने के लिए हम कह देते हैं देखो बेटा मैंने जो अंडरलाइन की है इसको समझिए, ये अंडरलाइन की है इसका अर्थ बताइए, ये अंडरलाइन की है इसको महत्वपूर्ण लिख लीजिए, है ना, इंपॉर्टेंट लिख लीजिए, ये अंडरलाइन करके ये बता रहा हूँ इसको देख लीजिए। तो जब हम इस चिन्ह का प्रयोग बहुत सर्वाधिक रूप में करते हैं, लेकिन सच बताइए आज, आज ही आपको पता लगा ना hindi में इसको रेखांकन चिन्ह कहते हैं, है ना, आज ही पता लगा है ना। हाँ मुझे पता है, आपको आज ही पता लगा है कि इसे रेखांकन चिन्ह कहते हैं। और इन्वर्टेड कोमा को सिंगल और डबल को उद्धरण बोलते हैं, सिंगल को इकहरा और डबल को दोहरा, उद्धरण चिन्ह। ठीक है, आइए अब हम पढ़ते हैं कोष्ठक। कोष्ठक का भी आपको पता नहीं था ना, इंग्लिश में ब्रेक बोलते हैं, आज पता लग गया ना। और हिंदी में जब हम किसी वाक्य को लिखते हैं और फिर भी हमें लगता है कि इस वाक्य में कुछ कमी है, एक या दो शब्द में हम उस वाक्य को पूर्ण करना चाहते हैं, उसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देना चाहते हैं, तो हम ब्रैकेट लगाकर उस शब्द के आगे या उस वाक्य के अंत में ब्रैकेट लगाकर उसके जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्य को लिख देते हैं। कोष्ठक चिन्ह लग शुरू करते हैं, लिखते हैं, कोष्ठक चिन्ह बंद कर देते हैं। इसको इंग्लिश में बोलते हैं ब्रैकेट। लाघव चिन्ह का प्रयोग मैंने क्या बताया था, किसी भी बड़े शब्द को संक्षिप्त रूप में लिखने के लिए। संक्षिप्त का मतलब छोटा, लघु का मतलब लाघव का मतलब लघु, लघु का मतलब छोटा, छोटे रूप में, संक्षिप्त रूप में लिखने के लिए। सार को इंग्लिश में बोलते हैं समरी। समरी यानी पूरा छह सात पेज का चैप्टर है, उसको हम सौ सवा सौ शब्दों में संबंधित कर दें। पांच पेज का चैप्टर है, उसको हम हाफ पेज में समरी कर दें, सार कर दें, उसका अर्थ निकाल दें। ठीक है, समझ में आया? निर्देशक चिन्ह आपको समझ में आया? विस्मयादि बोधक चिन्ह तो बहुत आसान है, भाव जहां दिखे। प्रश्न सूचक बहुत आसान है, पूर्ण विराम बहुत आसान है। एक वाक्य को खत्म करके नए वाक्य की शुरुआत पूर्ण विराम है। ध्यान रखिएगा, भूलिएगा मत, जिंदगी में भी बहुत जगह पूर्ण विराम लगाते हैं और नव जीवन की ओर बढ़ जाते हैं। अब मेरे पाठ का अंतिम तो नहीं कहूंगी, लेकिन फिर भी आज के लिए अंतिम है। कौन सा? हंस पद्य चिन्ह। एक तरीके का हाफ त्रिभुज है, एक एरो है, एरो समझते हो ना, एक निशान है, एक चिन्ह है जो ऊपर की ओर दिखता है, एरो है। उस चिन्ह को क्या कहेंगे हम? हंस पद्य चिन्ह। ये देखिए, ये चिन्ह खुद ही कह रहा है ऊपर की ओर देखो। ये चिन्ह क्या कह रहा है? इस तरफ देखो। ये चिन्ह क्या कह रहा है? इस तरफ देखो। और ये चिन्ह क्या कह रहा है? ऊपर की ओर देखो। देखो, हमारे टीचर हमारे टेस्ट लेते हैं, टेस्ट लेते हैं, हम टेस्ट में थोड़ा घबरा जाते हैं, थोड़ा नर्वस हो जाते हैं। लिखते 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 कोई शब्द या कोई पॉइंट हमसे छूट जाता है। अब उस लाइन के बीच में ही हमें उसे लिखना होता है, है ना। तो लिखने के लिए हम क्या करते हैं, उन शब्दों के बीच में एक छोटा सा एरो, एक निशान बना देते हैं, एक तीर सा लगा देते हैं और ऊपर उस छूटे हुए शब्द या महत्वपूर्ण तथ्य को लिख देते हैं कि मैं ये भूल गया था, आप ध्यान दे लो। उस चिन्ह को क्या कहते हैं? हंसपद चिन्ह कहते हैं। लिखते समय किसी शब्द के छूट जाने की स्थिति में संबंधित शब्द के स्थान पर इसका प्रयोग किया जाता है। स्थान पर ही करेंगे, ऑब्वियस है, सोचने की बात है। अब उस जगह में वो शब्द या वो महत्वपूर्ण तथ्य तो पूरा आएगा नहीं, तो हम क्या करेंगे, इस चिन्ह को बनाएंगे और इस चिन्ह के ऊपर उस शब्द को छोटे से रूप में लिख देंगे। तो अध्यापक या कोई चेक करने वाला व्यक्ति है वो देखेगा, हाँ बच्चा भूल गया था, इसने चिन्ह बनाकर ऊपर की ओर लिखा है।
है ना। कई बार हम पेपर में लिखते हैं ना, हम चार पांच शीट भर देते हैं, हमारा जितना शीट हमें दिया गया फुल हो गया, लेकिन हम अंत में एक और शीट लिखते हैं तो लिखते हैं ना P T O, please turn over, कि आगे की ओर भी देखिए। या कुछ लोगों की आदत होती है एरो बना देने की, है ना, सोचने की बात है। तो इन छोटे छोटे चिन्हों से देखिए हम अपनी भाषा को कितना सुदृढ़ और स्पष्ट बना देते हैं, अपने भाव किस तरह व्यक्त और स्पष्ट कर देते हैं, बोधगम्य चीजों को दर्शा देते हैं। वो ही क्या कहलाते हैं, विराम चिन्ह कहलाते हैं। इनको रुकना और रुक कर ही समझना, ठहराव के साथ ही जानना ही हमारे लिए क्या है, महत्वपूर्ण है। अब इन विराम चिन्हों को हमें पढ़ना है, सीखना है, प्रयोग में लाना है, और जहां नहीं समझ आए मेरे चैनल पर कमेंट करके बताना है, अपनी बात कहना है, जो चीज़ समझ नहीं आती मुझे पूछ लेना है। जरूरत लगी तो हम अपना पर्सनल नंबर आपको दे देंगे, व्हाट्सअप करके भी आप हमसे जानकारी ले सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। जानिए, समझिए, पढ़िए, सीखिए, अपने आप को मस्त रखिए, व्यस्त रखिए, स्वस्थ रहिए। इसी के साथ मैं रेनू जैन अपना पाठ यहीं समाप्त करती हूँ। विराम चिन्ह, कोष्ठक, रेखांकन, हंसपद के साथ बहुत ही आसान है पढ़ने में, सीखने में, प्रयोग में लाने में। जानिए, सीखिए, समझिए, नहीं आने पर प्रश्न कीजिए। याद रखिए, प्रश्न पूछने की कला को अपनी जिंदगी से कभी मत निकालिएगा। प्रश्न पूछना जो जानता है वो जिंदगी में अपने आप को आगे ही पाता है। जरूरी नहीं अस्सी परसेंट वाला भी हो, थर्टी फाइव परसेंट वाला भी हो सकता है। प्रश्न पूछना सीखिए, जानकारी हासिल करना सीखिए, सीखना सीखिए। जो इन सब चीज़ों को सीखेगा वो आगे बढ़ेगा, क्योंकि आधुनिकता है वो चारों ओर से बढ़ रही है, है ना, टेक्नोलॉजी भी बढ़ रही है। हर चीज़ को साझा कीजिए, पर उतना ही कि उसमें डूब नहीं जाओ, डूब कर निकल भी आओ। इसी के साथ मैं रेनू जैन आपको मिलती हूँ नए पाठ के साथ, नए वीडियो के साथ अगले चैप्टर में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, सीखते रहिए। सभी वीडियोस को देख लीजिए, उत्तर जरूर दीजिए, प्रतियोगिता में भाग लीजिए, हमारे मंच पर आइए, अपने व्यक्तित्व को साझा कीजिए, अपने आप को साझा कीजिए, अपने विचारों को साझा कीजिए। Knockout Education की तरफ से आप सभी को नववर्ष की बहुत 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 शुभकामनाएं। Good luck.